अस्सलामुअलैकुम। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है रोज़ा का कफ़ारा, यानी अगर Roza Rakh k torr dyna तो उसका क्या कफ़ारा होगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। Ramadan का रोज़ा रखकर बिला उज़्र तोड़ देना बहुत बड़ा गुनाह है, इसलिए शरीयत ने इसका कफ़ारा मुतय्यन किया है। कफ़ारा सिर्फ़ Ramadan का अदाई रोज़ा तोड़ने के साथ ख़ास है, किसी और रोज़ा तोड़ने पर यह कफ़ारा नहीं होता। किसी ने Ramadan में रोज़ा की नीयत ही नहीं की, यानी सिरे से रोज़ा ही नहीं रखा, उस पर कफ़ारा नहीं है। कफ़ारा जब है कि रोज़ा शुरू करके तोड़ दिया जाए। कफ़ारा ये है कि एक ग़ुलाम आज़ाद करे, जहाँ ग़ुलाम न मिलते हों या ग़ुलाम के ख़रीदने पर कुदरत ना हो, जैसा कि आजकल है, वहाँ साठ रोज़े मुसलसल रखे, नागा ना हो, वरना फिर शुरू से साठ रोज़े पूरे महीने रखने होंगे। और अगर रोज़ा की ताकत ना हो तो साठ मिस्कीनों को पेट भर कर दोनों टाइम पे खाना खिलाया जाए। अगर किसी से बीच में एक दो रोज़े नहीं रखे गए तो फिर अब दो महीने के रोज़े शुरू से रखने होंगे। अगर दुख बीमारी की वजह से बीच में कफ़ारा के कुछ रोज़े छूट गए तब भी तंदुरुस्त होने के बाद फिर से रोज़े शुरू करने होंगे। नफ़ास यानी विलादत के बाद आने वाला खून, जिसकी वजह से बीच में रोज़े छूट गए तो भी कफ़ारा सही नहीं होगा। अलबत्ता औरत के जितने रोज़े दरमियान में हैज़ की वजह से छूट गए हों वो माफ़ हैं, उनके छूट जाने से कफ़ारा की मुसलसल वाली कैद कुछ नुकसान नहीं होता। लेकिन पाक होने के बाद फ़ौरन रोज़े रखने शुरू कर दें और साठ रोज़े पूरे कर लें। अगर कफ़ारे के रोज़े चांद देखकर कमरी महीने की पहली तारीख से शुरू कर दिए जाएं तो चांद के हिसाब से दो महीने पूरे किए जाएंगे, ख्वाह दोनों महीने तीस के हों या उनतीस के हों या एक तीस का और एक उनतीस का हो। अगर चांद की पहली तारीख के अलावा किसी और दिन से रोज़े शुरू किए तो फिर साठ का अदद पूरा करना ज़रूरी होगा। अगर किसी को रोज़ा रखने की ताकत ना हो तो साठ गरीबों को सुबह शाम पेट भर कर खाना खिलाया जाए। ये गरीब बिल्कुल छोटे बच्चे नहीं होने चाहिए, अलबत्ता अगर बालिग होने के करीब हों तो जायज़ है। अगर खाना ना खिलाए बल्कि साठ गरीबों को सदका फ़ित्र के बराबर अनाज या रकम या आटा दे दे तो भी जायज़ है। अगर एक ही गरीब के सुबह शाम साठ दिन तक खाना खिलाया या साठ दिन तक एक सदका फ़ित्र के बराबर अनाज, आटा या रकम दी जाती रही तो भी कफ़ारा सही होगा। अगर साठ दिन लगातार खाना नहीं खिलाया या अनाज, रकम वगैरह लगातार नहीं दी बल्कि बीच में कुछ दिन नागा हो गए तो कुछ हर्ज नहीं है।
अगर साठ दिन का हिसाब करके एक गरीब को एक ही दिन में एक मुश्त या मुतफ़र्रिक़ तौर पर दे दिया तो एक दिन के एतबार से अदा होगा। यानी एक दिन में एक गरीब को एक रोज़ा के बदले एक सदका फ़ितर से ज़्यादा देना दुरुस्त नहीं है। अगर किसी गरीब को एक सदका फ़ितर की मिक़दार से कम दिया तो भी सही नहीं है। अगर एक ही रमज़ान के दो या तीन रोज़े तोड़ डाले और अभी तक किसी का Kafara अदा नहीं किया तो सब रोज़ों की तरफ से एक ही Kafara काफ़ी है।